अस्सलाम friends, welcome to classic entertainment channel, जहां हम आपके लिए लेकर आ गए हैं सिलसिलेवार नावल KahinPyarNaHoJyE की एपिसोड 45, जिसको आपके लिए तहरीर किया सैयदा तहसीन ने। तो फिर देर नहीं करते, चलते हैं नावल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और मयारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलते हैं नावल KahinPyarNaHoJyE की एपिसोड 45 की तरफ। वो दोनों यूं ही मसरूर कुन से नीचे पहुंचे। मर्द हजरात तो ऑफिस के लिए निकल चुके थे, जबकि ख़वातीन उन्हें लाउंज में खुशगपियों में मसरूफ़ नजर आईं। बीजान, हुमैरा और शाजिया आज भी ताहिरा को समझा रही थीं, जबकि उन्होंने आगे बढ़कर सबको सलाम किया था। जीते रहो बच्चों, आओ बैठो, मुझे तुम दोनों से कुछ बात करनी थी। बीजान ने दोनों के सर पे दस्ते शफ़क़त रखने के बाद सामने सोफे की तरफ इशारा करते हुए उन्हें बैठने के लिए कहा। वो दोनों भी मुस्कुराते हुए बीजान के हुक्म पर वहाँ पड़े टू सीटर सोफे पर दराज हो गए। उसके साथ पड़े थ्री सीटर सोफे पे बीजान और शाजिया बैठी हुई थीं, जबकि मेज़ के दूसरी तरफ टू सीटर सोफे के ऐन सामने एक और टू सीटर सोफ़ा पड़ा था, जिस पर ताहिरा और हुमैरा बैठी हुई थीं। एहतशाम, इससे पहले कि बीजान बात का आगाज़ करती, किसी लड़की ने लाउंज में कदम रखा था और इस आवाज़ के ताक़ुब में जैसे ही उन्होंने सामने खड़ी लड़की को देखा तो सभी फरता हैरत में डूबे खड़े हुए थे। सारा के दिल पे तो यकलख्त ही बिजलियां गिरी थीं, क्योंकि उसका डर आज सही और सालिम उसके सामने आ खड़ा था, जबकि एहतशाम के चेहरे पर गैज़ नुमाया था। वो आशा थी जो कि आज उसी ड्रेस में वापस लौटी थी जो कि मेहंदी वाले दिन वो घर से सैलून पहन कर गई थी और हाथ में कुछ डॉक्यूमेंट्स थे जो सबूत के तौर पर साथ लाई थी ताकि अपने बेकसूर होने का यकीन दिला सके। ड्रेस पे उसके एक्सीडेंट की वजह से कहीं कहीं खून के धब्बे नुमाया थे जो कि अब खुश्क हो चुके थे। यहाँ आने से कबल ये ड्रेस पहनने का मकसद सिर्फ यही था कि गोया वो सबको जो कहानी सुनाने वाली है उसमें किसी तौर कोई झोल ना हो। खुर्रम ही उसे छोड़ने आया था, लेकिन आशा गेट के बाहर ही उतर गई थी और उसे वहीं से वापस कर दिया था। मुझे राब्ता करके ज़रूर बताइएगा कि वहाँ क्या हुआ। अगर खुदा न खास्ता उन्होंने घर से निकाला। कुछ देर दोनों तरफ खामोशी छाई रही। खुर्रम ने कुछ तवक्कुफ़ के बाद अपनी बात मुकम्मल की। आप मुझे कांटेक्ट कीजिएगा, मैं आपको लेने आ जाऊंगा। खुर्रम ने बात के इख्तिताम पर उसे देखा कि जाने वो क्या कहेगी, लेकिन मेरा मोबाइल तो उस दिन मेहंदी वाले दिन से ही कहीं खो गया है। पता नहीं घर पे ही भूल गई थी या कहीं रास्ते में गिर गया, मुझे कुछ याद नहीं। आशा ने राब्ता ना करने का उज़र पेश किया। अहमर की गाड़ी जो मैंने वर्कशॉप ठीक करवाने के लिए भेजी थी, सफाई के दौरान उन्हें डैशबोर्ड से कोई मोबाइल मिला तो था। उन्होंने मुझे बताया था, लेकिन मैंने चेक ही नहीं किया। यही समझा कि अहमर का ही फ़ोन होगा। जब भी उससे राब्ता नहीं हो रहा, क्या पता वो आप ही का फ़ोन हो।
ये आपका हैंडबैग तो इसी गाड़ी में था, मैं ले आया, लेकिन मोबाइल वहीं डैशबोर्ड में पड़ा है। खैर, अगर कहती हैं तो अभी चलकर वहाँ से मोबाइल ले लेते हैं, या फिर मैं आपको नया मोबाइल दे देता हूँ। खुर्रम ने कुछ याद आने पर उसे बताया तो आशा भी सोचने लगी कि हो सकता है कि उस दिन वो गाड़ी में ही मोबाइल भूल गई हो। खुर्रम ने रास्ते से ही उसके लिए नया फ़ोन ख़रीद लिया था, लेकिन आशा ने मना कर दिया। नहीं रहने दें, कोई ज़रूरत नहीं, आप बस घर चले जाएं। नया भी नहीं ले सकती, अगर किसी ने देख लिया तो शक में मुब्तला हो सकते हैं, और नंबर भी तो तब्दील होगा ना। उसने नज़रें चुराईं। कौन इतना गौर करेगा कि आपके पास कौन सा फ़ोन है। हाँ, नंबर फ़िलहाल आप शेयर मत कीजिएगा किसी से, बल्कि ये फ़ोन आप घर वालों से छुपा कर रखिएगा, फ़कत मुझसे राब्ते के लिए, क्योंकि उन्होंने आपके पास फ़ोन देखा तो यकीनन सवाल उठाएंगे कि आपने पहले राब्ता करके अपनी हालत के बारे में क्यों नहीं बताया, और फ़ोन गुम होने का बताकर आप ख़ुद को किसी हद तक बेकसूर साबित करने में शायद कामयाब भी हो जाएं। खैर, मैं आपको तंग नहीं करूँगा, बल्कि आप खुद ही कांटेक्ट करके एक बार मुझे बता दीजिएगा कि वहाँ क्या हुआ है। खुर्रम ने ज़बरदस्ती मोबाइल बॉक्स से निकाल कर नए सिम कार्ड और चार्जर के हमरा उसके बैग में डाल दिया था। जब मुनासिब समझें ऑन कर लीजिएगा। खुर्रम ने उसके लाख मना करने के बावजूद रास्ते से नया मोबाइल ख़रीद लिया था। जब ही उसके बैग में डाले उससे मुखातिब था कि उसकी खबर मिलती रहे। नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं है प्लीज़, मैं नहीं चाहती अपने लिए मसाइल को बढ़ाऊँ। अगर नहीं कबूल करेंगे तब भी मैं आप पर बोझ नहीं बनना चाहूँगी। पहले ही आपके मुझ पर बहुत से एहसानात हैं, जो कुछ आपने मेरे लिए किया वो ही बहुत है। आशा ने मोबाइल बैग से निकाल कर सामने डैशबोर्ड पर रख दिया था। बोझ क्यों बनेंगी, जबकि मैं आपको दिल से अपनाना चाहता हूँ। इन एहसानात का बदला यही होगा कि आप मुझे अपना खैरख्वाह दोस्त कुछ भी समझें, लेकिन हालात से आगाह करती नहीं। खुर्रम को उसकी बात से कदरे रंज पहुंचा था, जब ही सवाल उठाया। मेरा किरदार जानते हुए भी आप इतने बड़े दिल का मुजाहरा क्यों कर रहे हैं? वजह जान सकती हूँ? आशा ने जवाब देने की बजाय निगाहें झुकाए कदरे झिझकते हुए पूछा था। मोहब्बत बेवजह होती है, जबकि वजह से तो इंसान की गर्ज़ और ख्वाहिशात मंसूब होती हैं। मुझे इससे फ़र्क नहीं पड़ता, बस इतना जानता हूँ कि आपको बहुत पहले से चाहता हूँ। अब इस बात पे अपनी चाहत से तो नहीं मुकर सकता ना। खुर्रम अपनी लय में बोलता चला गया था, मगर अब की बार उसे खामोश करवा गया था। ठीक है, मोबाइल नहीं रखना चाहती तो मत रखें, लेकिन ये मेरा नंबर है, नोट कर लें या कार्ड रख लें। लैंडलाइन से कॉल करके एक बार बता ज़रूर दीजिएगा। खुर्रम ने डैशबोर्ड से अपना कार्ड निकाल कर उसकी तरफ बढ़ाया, जिस पर ऊपर उसके बाबा का नाम और नंबर दर्ज था, नीचे खुर्रम का नाम और नंबर था। वो भी बाबा के साथ उनके बिजनेस को देखता था, अहमर की तरह निकम्मा तो नहीं था। आशा ने खामोशी से कार्ड लेकर बैग की अंदरूनी पॉकेट में डाल लिया था, क्योंकि प्लान टू का ऑप्शन वो रखना चाहती थी कि अगर घर वालों ने उसे कबूल ना किया तो उस सूरत में प्लान बी का इस्तेमाल करेगी, वरना नहीं।
एहतशाम। आशा उसका नाम पुकारते हुए तेज़ कदम उठाए उसकी तरफ़ बढ़ी थी। एहतशाम ने हाथ बुलंद करके हथेली के इशारे से उसे दूर से ही रुकने का इशारा दे दिया था, जबकि ताहिरा ने भी आशा की आवाज़ सुनकर बेसाख्ता उस तरफ़ निगाहें की कि शायद उनका बेटा भी लौट आया हो। तुम अब क्या लेने आई हो यहाँ? बीजान ने आशा को देखकर पुरजलाल लहजे में कहा। मेरा कोई कसूर नहीं था, मैंने कोई गलती नहीं की। आशा ने उनकी तरफ़ कदम बढ़ाते हुए हिम्मत बांधे कहा, खानदान की इज़्ज़त खाक में मिलाकर तुम कह रही हो कि तुम्हारा कोई कसूर ही नहीं। चली जाओ यहाँ से, जहाँ से आई हो वहीं वापस चली जाओ। बीजान ने दुरुस्त लहजे में कहा, खुदा के लिए एक बार मेरी बात तो सुन लीजिए, फिर आप जो भी फैसला करेंगी, जो सज़ा सुनाएँगी, मुझे मंजूर होगी। आशा बीजान के कदमों से लिपटी मलतजी लहजे में गोया हुई। हमें तुम्हारी कोई बात नहीं सुननी, बस चली जाओ यहाँ से। आगा जी और अपनी बुआ को तो निगल गई तुम, खानदान की इज़्ज़त का तमाशा बना डाला, अब सुनने सुनाने को बचा ही क्या है? बीजान ने अपनी टांग टांग झटके से टांग से झटके से उसे धुतकारना चाहा, लेकिन वो फिर भी वहीं उनके कदमों में बैठी रही, जबकि बुआ और आगा जान की मौत की तस्दीक ने उसे रंजीदा कर दिया था। बुआ के बारे में सोचकर दिल फटने लगा, वो रोने लगी थी। मेरा कोई कसूर नहीं है। अहमद सैलून से वापसी पर मुझे ज़बरदस्ती अगवा करके ले जाना चाहता था, लेकिन कुछ लोग जिनके पास असला था हमारे ताकुब में थे और गाड़ी पर फायरिंग करना शुरू कर दी। जैसे ही उन्होंने टायर्स पर फायरिंग की, अहमद ने गाड़ी रोक दी और हम लोगों ने गाड़ी से निकलकर भागना शुरू कर दिया। तेज़ी से भागते हुए मैं तो अचानक सामने से आती गाड़ी से टकराकर बेहोश हो गई थी। कोई अल्लाह का बंदा मुझे हॉस्पिटल छोड़ गया। मैं अब तक वहीं थी, वहाँ से डिस्चार्ज मिलते ही घर आ गई हूँ। अहमद का मुझे नहीं पता वो कहाँ गया फिर, क्या वो घर लौट आया है? आशा ने अपने आँसू पोंछे। बहुत जल्दी में उन्हें अपनी सोची समझी सारी कहानी सुना डाली थी, क्योंकि उसे पता था अब यहाँ कोई उसकी ढारस बंधाने वाला नहीं है। नहीं आया मेरा बेटा, झूठ बोलती हो तुम, मेरा बेटा ऐसा क्यों करेगा? ताहिरा उसकी बात पर भड़क उठी थी। कहानी तो बहुत अच्छी बनाई है तुमने, लेकिन यहाँ कौन यकीन करेगा इस पर? तुमने जो मेहंदी वाले दिन मुझे मैसेज किया था, अभी मेरे मोबाइल में ही है, डिलीट नहीं किया मैंने। उसके मुतालिक क्या कहोगी? ताहिरा के बाद एहतशाम भी उसकी बात के जवाब में गरजा था और साथ ही उस रात अपने मोबाइल पे उसके नंबर से किए जाने वाला मैसेज निकाल कर उसके सामने रख दिया था। बखुदा मैंने ये मैसेज नहीं किया शाम, और ना ही मैं उसके बारे में जानती हूँ कुछ कि ये किसने किया है। मैं कसम उठाती हूँ, आप लोग मेरा यकीन करें, मेरा मोबाइल तो उस दिन से कहीं गुम हो गया था और मुझे भी नहीं पता कि किसके पास है।
मैसेज पढ़ते ही मारे हैरत के आशा के दोनों हाथ उसके मुंह पर आ टिके। इस सारी सूरत हाल में भी सारा को आशा का एहतशाम को शाम कहकर मुखातिब करना किसी तौर नहीं भाया था। आशा की निगाह इस सारी बात के दौरान सारा पे टिकी थी, जो कि एहतशाम के पहलू में खड़ी थी। वो तो एहतशाम और सारा के रिश्ते के मुतालिक सोचते हुए जांचती नज़रों से तके जा रही थी, लेकिन एहतशाम ने समझा कि वो सारा पे शक कर रही है। जब भी उसकी शक की निगाहों को भापते हुए एहतशाम ने सारा को एक बाजू के हसार में लेते हुए अपने साथ लगाया और तेवरी चढ़ाए आशा को देखा। मेरी बीवी पर कोई भी घटिया इल्ज़ाम लगाने से पहले के बारे में सोचना भी मत, चाहे जो मर्ज़ी कहानियाँ बनाओ, लेकिन एक जुर्म से तुम नहीं मुकर सकती। रातों को अहमर आगा के कमरे में जाने का जुर्म है तुम पर, और उसकी सज़ा तुम्हें मिलकर रहेगी, और वो सज़ा मैं तुम्हें दूंगा। तुम्हें अब कोई नहीं बचा सकता। तुम्हारी मौत तुम्हें यहाँ खींच कर ले आई है, और तुम्हें मैं अपने हाथों से मौत के घाट उतारूंगा। जबकि सारा मुताज्जुब सी उसके पहलू में लगी सर उठाए बेयकीनी से उस शख्स को तके जा रही थी जिसका इकरार हर बार उसे हैरान कर देता था। एहतशाम आप इसे बाहर हो रहा था। सारा, मेरा रिवॉल्वर लेकर आओ फ़ौरन। एहतशाम की आंखों में तो आशा को सामने देखकर जैसे खून उतर आया था। वो उस पर अपनी नफ़रत आमीज़ निगाहें टिकाए हुए सारा से मुखातिब हुआ। नहीं, तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे, ये हमारा हुक्म है, हम खुद निपटेंगे इससे। बीजान ने हाथ बुलंद करते हुए फैसला सुनाया। लेकिन बीजान, कुछ हिसाब मेरी तरफ भी तो निकलता है जो मैं खुद चुकता करना चाहता हूँ। एहतशाम ने लाल कटोरे आशा पर गाड़े हुए नफ़रत से कहा, बेटा, मैं जो फैसला करूँगी यकीनन तुम्हें उससे इख्तलाफ नहीं होगा, इसलिए तहम्मुल से काम लो। बीजान ने उसे शांत करने के लिए तसल्ली दी। ये ये सब झूठ है, अहमद मुझे ज़बरदस्ती साथ लेकर जा रहा था और उसके कमरे में जाना भी झूठ है। आशा ने नज़रें चुराते हुए झूठ बोलकर खुद का दिफा तो करना चाहा, लेकिन वो हैरान भी थी कि एहतशाम पे ये राज कैसे अफशा हुआ। लगता है अहमर आगा वापस आ गया है और उसी ने सबको हमारे बारे में बता दिया है। लेकिन अहमर के आने की तरदीद अगले लम्हे ही ताहिरा ने कर दी थी। मेरा बेटा कहाँ है, कहाँ कर आई हो उसे? ऊपर से इल्ज़ामात की बुछाड़ भी करती हो मक्कार लड़की। ताहिरा का जी चाह रहा था कि उस लड़की का गला दबा दे जो बार बार उनके बेटे को मुजरिम करार देती थी। वो उसे दबोचने के लिए आगे बढ़ी, लेकिन हुमैरा ने उन्हें बाजू में भरते हुए रोक लिया, जबकि उनके इस रवैये पर खौफजदा सी आशा भी उठते हुए एहतशाम के पास आ खड़ी हुई थी। आंटी, बाखुदा मुझे अहमर के बारे में कुछ नहीं पता कि वो कहाँ हैं। आशा ने अब के कसम उठाने से भी गुरेज नहीं किया था।
ताकि किसी तरह सबको यकीन दिला सकें। तो क्या तुम्हारी बुआ ने नहीं देखा था तुम्हें एक रात अहमर के कमरे से निकलते हुए? या इसे भी झुटला दोगी आप? बीजान ने गर्दन मोड़े हुए उसे कुछ याद करवाना चाहा। जी, मैं गई थी और मैंने नानू को वजह भी बताई थी कि अहमर को सारा के लिए गिफ्ट ख़रीदना था तो उसे उसके बारे में पूछने के लिए ही उसे मुझे बुलाया था। बीजान के सवाल पर एक बार फिर से वो हैरान हुई थी, लेकिन दूसरे ही लम्हे संभलते हुए आशा ने झूठ को तवालत बख्शते हुए अपने दिफा के लिए आज फिर से वही बहाना गढ़ा था। गिफ्ट के बारे में तो दिन की रोशनी में सबके सामने भी पूछा जा सकता था। उसके लिए सियाह रात और अहमर के कमरे का इंतखाब क्यों किया तुम दोनों ने? और क्या मेहंदी से एक रोज़ कबल तुम उसके कमरे में नहीं गई थी? इसी सरप्राइज़ को प्लान करने जो तुम दोनों ने मेहंदी वाली रात घर से भागकर हम सबको दिया। सारा भी खामोश नहीं रह सकी थी, जब ही वो भी मैदान में उतर आई। हाँ मैं जाती थी उसके कमरे में, क्योंकि मैं मजबूर थी। इस इंकशाफ पे सबके सरों पर बम फटा था। उसके पास मेरी कुछ तस्वीर ऐसी थीं जो मुझे वो लीक आउट करने की धमकी देता था। मुझे मजबूरन जाना पड़ता था। एहतशाम अपने काम से काम रखते थे, कभी घूमने फिरने की या शॉपिंग की बात नहीं करते थे, जबकि जानते भी थे कि मुझे ये सब बहुत पसंद है। जानती हूँ आप ठीक थे कि शादी से कबल ये सब ज़ेब नहीं देता, लेकिन मैं अपनी ख्वाहिशात के पीछे भागने लगी थी। अहमर मुझे घुमाने फिराने ले जाने लगा। यूनिवर्सिटी के बहाने हम घूमते फिरते और फिर शॉपिंग भी करते, जो मैं हर बार अपनी दोस्तों का गिफ्ट कहकर पर्दा डाल जाती। धीरे धीरे वो मेरी तारीफ़ करने लगा, मेरी पसंद और नापसंद का ख्याल रखने लगा, जो मुझे बहुत अच्छा लगता था। लेकिन मुझे नहीं पता था कि इस सब में हमारे दरमियान फासले कैसे कम होते चले गए और कुर्बतें बढ़ने लगी। इन्हीं कमज़ोर लम्हात के सबूत अहमर ने अपने पास रख लिए थे, क्योंकि वो तो सिर्फ मुझे इस्तेमाल कर रहा था। एक दिन उसने ये हकीकत भी आश्कार कर दी थी मुझ पर। उस रोज़ शादी के कपड़ों के लिए सब टेलर के पास गए थे। मैं शादी की शॉपिंग से मेकअप का सामान निकाले चेक कर रही थी, जब वो मेरे कमरे में दाखिल हुआ और लफ्ज़ों की जहर फूंकते ही मुझे दो कौड़ी का कर दिया। उसने कहा कि वो एहतशाम से बदला लेने के लिए मेरे करीब आया था, ताकि ये चोट पहुंचाकर एहतशाम की इज़्ज़त और साख को तबाह कर सके। एहतशाम से इंतकामी कार्रवाई के तौर पर मुझे मोहरा बनाकर इस्तेमाल किया उसने, अपने जाल में फंसाया। एहतशाम से की जाने वाली नफ़रत की आग में उसने मेरा वजूद झुलसा डाला और मैंने एक रात जो गलती की थी, फिर उसका हर्जाना कई रातों की सूरत में अदा करना पड़ा। मैं इस पर बरस पड़ी, लेकिन कहीं ना कहीं मैं भी तो गलत थी। सो हमारे झगड़े के दौरान उसने फिर से कुर्बत बढ़ाना चाहिए।
इसी एहतजाज में मेरी सुर्ख लिपस्टिक, जो मैंने कुछ देर कबल ही लबों पर लगाई थी, उसकी सफ़ेद शर्ट पर शोल्डर के करीब लग गई। मैंने उसे नहीं बताया था कि वो भी सबके हाथों रुसवा हो और मेरा पीछा छोड़ दे। लेकिन खुदा उस पर कुछ ज़्यादा ही मेहरबान रहा और किसी को इल्म ही नहीं हो सका और वो फिर बच गया। लेकिन मुझे उसके भी बाद अपने बेलगाम ख्वाहिशों का शिकार बनाता रहा। आशा तो निगाहें झुकाए बोलती चली गई। उसने उस बोझ को कंधे से उतार फेंका था जो कब से वो उठाए फिर रही थी। यही सोचकर कि आज अदालत लगी है तो फिर हर बात का हिसाब बेबाक हो जाए। एक बार ही उसे उसकी जुर्म की सज़ा सुना दी जाए। आशा रोते हुए फट पड़ी थी। जिस गलती का बोझ वो कब से उठाए फिर रही थी, वो सबके सामने आखिर रख ही दी थी। जब ही सब ही उसकी बात पर शौक रह गए। बीजान तो ये बात सुनकर गिरने को थी। जब शाजिया उन्हें सोफे पे बिठाए, भागते हुए उनके लिए पानी ले आई थी। ताहिरा भी मुँह पर हाथ रखे पीछे सोफे पर ढहसी गई थी। जबकि एहतशाम आगा मुठियाँ भेजे जब की इंतहाओं को छू रहा था। लेकिन उसके चेहरे के तासुरात से लगता था कि वो सामने खड़ी लड़की को ज़िंदा दरगोर करना चाहता हो। तुम्हें ज़रा शर्म नहीं आई कि औरत ज़ात होकर तुम अपनी मामूली ख्वाहिशात के लिए अपनी ही इज़्ज़त को दाव पर लगा गई। कैसी औरत हो तुम, जो अपनी इज़्ज़त को इतनी आसानी से चंद आर्जी खुशियों के एवज़ नीलाम कर गई? क्यों किया तुमने ऐसा? एहतशाम ने उसे एक ज़ोरदार तमाचा रसीद किया कि वो अपना तवाज़ुन बमुश्किल ही कायम रख सके। थप्पड़ के साथ ही लाउंज एहतशाम आगा की गरजदार आवाज़ से गूंज उठा था। लम्हा भर को सारा भी कांप उठी थी। मैं मानती हूँ मैं गलत थी, बहुत गलत थी। उस जुर्म पर जो सज़ा मुझे देंगे मुझे कबूल है, लेकिन घर से भागने का मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था। ना ही मैंने कोई मैसेज किया था, ये सब अहमर आगा ने किया है। ये मेरे हॉस्पिटलाइज होने से डिस्चार्ज होने तक के पेपर्स हैं, और अगर आपको फिर भी यकीन नहीं आ रहा तो ख़ुद इस हॉस्पिटल चलकर जांच पड़ताल कर लीजिए, आपको पता चल जाएगा मैं बेकसूर हूँ। मैं तो शादी वाले दिन हॉस्पिटल में पड़ी थी, इस सबसे बेखबर के क्या हुआ है। लेकिन मुझे क्या पता था कि मुझे लावारिस समझकर आप लोग मुझ पर ही सारे इल्ज़ाम धर देंगे। वो अब सिसकने लगी थी। आशा ने वो फाइल एहतशाम की तरफ बढ़ाई, जिसमें पड़े कागजात से ये वाज़ेह था कि वो अब तक हॉस्पिटलाइज ही थी। लेकिन एहतशाम आगा ने वो डॉक्यूमेंट्स देखना गवारा नहीं किया था। यकीन कीजिए, मेरे पास मोबाइल नहीं था, होता तो मैं आप लोगों से राब्ता करके ना बताती कि मैं वहाँ हॉस्पिटल में पड़ी हूँ। मैं तो आपकी मुजरिम हूँ, तस्लीम कर रही हूँ, लेकिन आपने क्या किया? बजाय इसके कि मेरे पीछे आते तलाश करते, उल्टा मुझे ही मुजरिम बनाकर खुद शादी रचाकर अब कत्ल भी मेरा ही करना चाहते हैं। वाह एहतशाम साहब, अपनी बेवफाई को क्या नाम देंगे आप? वो अब एहतशाम के रूबरू खड़ी उसकी आंखों में आंखें डाले उससे मुखातिब थी। सारा ये मंज़र देखकर अंदर से मुस्तरब हो गई थी।
जी फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही, मगर कहानी अभी बाकी है। जुड़े रहिएगा क्लासिक एंटरटेनमेंट के साथ, जहां बहुत जल्द हम एक नई एपिसोड लेकर हाजिर होंगे। Till then take care and अल्लाह हाफिज़।